Hello friends, how are you? I think all are fine. So जो बच्चे English में क्वालिफाई नहीं कर पाए उन बच्चों के यही कमेंट आए हुए थे कि मैम सजेस्ट कीजिए कि किस तरह से हम English को इम्प्रूव करें, क्योंकि जो बच्चे हिंदी मीडियम होते हैं और English मीडियम बच्चों के साथ भी प्रॉब्लम आती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो पूछी जाती है वो हमने अपनी जो स्कूल के जो सब्जेक्ट से जो उस टाइम पे इतनी डीपली हमने नहीं पढ़ा, सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते थे, लेकिन जो एग्ज़ाम में आती है वो English डिफरेंट लेवल की होती है। इसी वजह से जब आ, वो कहते हैं ना बस कि फोर्टी परसेंट मार्क्स यानी कि चार नंबर वो भी नहीं ले पाते, और कोई जिसने एग्ज़ाम नहीं दिया है वो तो यही कहेगा कि भाई अब तुम्हारे चार नंबर भी नहीं आए। तो इस चीज़ को जब हम ये ले लेते हैं कि भाई चार नंबर तो ऐसे ही आ जाएँगे, ठीक है, तब हम मार खाते हैं। और यही हमने एनवीएस के एग्ज़ाम में किया था। हमने आपको पहले भी बताया था कि मेरा एनवीएस का एग्ज़ाम इतना बेस्ट हुआ था, इससे भी अच्छा हुआ था, बट किस वजह से रह गए थे? English की वजह से रह गए थे। क्यों? क्योंकि चार नंबर नहीं ले पाए। हमने उसको अच्छे से यही नहीं लिया, उसकी इम्पोर्टेंस ही नहीं मानी, कहा आ, सोचा कि दस में से चार नंबर तो अरे यार आ ही जाएँगे, इतनी थोड़ी वीक है हमारी English, ठीक है। लेकिन जब एग्ज़ाम आंसर की आई, आंसर की के बाद जब हमने देखा तो हमारे वो चार नंबर ही नहीं आ पाए, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा अफसोस हुआ। क्यों? क्योंकि इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद और ये होने के बाद कि यार बहुत अच्छा एग्ज़ाम हुआ है, आपकी बात तो पक्का क्रैक हो जाएगा, लेकिन किस वजह से रह गए? सिर्फ और सिर्फ English की वजह से, English में क्वालिफाई नहीं कर पाए। तो यही था कि बहुत सारे फ्रेंड्स जो हमसे जुड़ी हुई हैं उनके यही कमेंट आ रहे थे कि मैम आपने English को कैसे इम्प्रूव किया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे English में एट मार्क्स है, लेकिन दो क्वेश्चंस के ऊपर डाउट था जो कि बच्चे अब भी कमेंट कर रहे थे कि मैम उनको जो है ये मार्क्स ने सही नहीं माना। तो देखो उसके बाद मेरे जो है five point something, five point यानी कि फिफ्टी, साढ़े पाँच नंबर मेरे हो गए थे, ठीक है। तो देखो ये उनका इंटरनल मामला है भाई, हम तो उसके बारे में क्या कह सकते हैं, हमें तो दा ही सही लगा था, हमने भी तो दा ही लगाया था, लेकिन उन्होंने सही माना या नहीं माना, I think नहीं माना, क्योंकि कई सारे बच्चे कह रहे थे कि मैम हमारा नहीं हुआ क्योंकि हमारी English ही क्वालिफाई नहीं हो पाई। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बताया नहीं जा रहा है। तो देखो सबसे बेस्ट बात होती ई एम आर में स्कोर, कोई भी एग्ज़ाम हो आपको स्कोर ज़रूर बताए जाने चाहिए, ठीक है, ये बिल्कुल राइट बात है। लेकिन जो बच्चे ये कह रहे हैं कि भाई चार मार्क्स ऐसे ही आ जाते हैं, तो जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है उनसे पूछना। तो इसीलिए इस चीज़ को आप इजीली मत लीजिएगा। इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो देखो मैं तो अपनी स्ट्रेटजी बताऊंगी कि मैंने क्या किया, उसके बाद आप देखना आपको अच्छी लगती है तो फॉलो कीजिएगा, वरना क्योंकि अपना जो आइडिया होता है वो आपके लिए बेस्ट होता है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ हम सजेशन दे सकते हैं, उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट करना या ना करना वो आपके ऊपर डिपेंड है।
तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैंने जो बेसिक्स थी, क्योंकि देखो मैंने आ, कई साल पहले, यानी कि जब मैंने ग्रेजुएशन स्टार्टिंग की थी उस टाइम मेरा बैंक का टेस्ट क्लियर हो गया था ट्वेल्थ के बेस पर, और तब मैंने कोचिंग ली थी। English के जो नोट्स रखे हुए थे उनको उस टाइम पर मैंने इतनी अच्छे से नहीं पढ़ा था, उन नोट्सों को भी निकाला। उसके साथ साथ एक प्रैक्टिस के लिए हम अपनी लूसेंट की बुक, अरे लूसेंट की है, लूसेंट की बुक लेके आए, ठीक है। और उस उनको जो जो टॉपिक हमारे सब्जेक्ट्स में मेंशन, हमारे सिलेबस में जो जो टॉपिक मेंशन है उनको काफ़ी अच्छे से किया, ठीक है। जैसे हमारा जो नरेशन है, ठीक है, उसके साथ एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे मेरे, लेकिन फिर भी कई बार इनमें गलती हो जाती थी, इसी वजह से इनको दोबारा से काफ़ी अच्छे से किया, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है भी जो आपका स्ट्रॉन्ग एरिया उसको आप रिवाइज नहीं करो, जी नहीं, स्ट्रॉन्ग एरिया को हमें और स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि उसमें हमारी गलती के जीरो परसेंट चांस हो, और जो वीक एरिया है उसको हमें स्ट्रॉन्ग तक लेके जाने की कोशिश करनी है। फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो हमने क्या किया भाई, जो आपको अच्छे से आते हैं उन चीज़ों को, उन टॉपिक्स को चूज किया और उनको बिल्कुल बेसिक से स्टडी किया। इसके लिए जो हमारे नोट्स थे उन्होंने हेल्प की, उसके साथ साथ जो हमने लूसेंट्स की बुक लेके आए थे वहाँ से हमने प्रैक्टिस की। उसके बाद हमने जो भी गूगल, हमारा जो ये कहते हैं ना सोशल मीडिया, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सोर्स है। अगर आप इसको अच्छे से यूज़ करोगे तो आप किसी भी एक टीचर को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तब मैंने जहाँ पे भी प्रॉब्लम आई, फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी बुक से स्टडी करने के बाद फिर उससे रिगार्डिंग, उससे रिलेटेड वीडियोस देखी, उसके बाद उसके जो जो एमसीक्यूज, एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए वीडियोस जो डाली जाती हैं वो देखी। उसके बाद हमने जो गूगल है वहाँ से जितने भी एमसीक्यू मिले प्रैक्टिस के लिए मोस्टली, और उनसे प्रैक्टिस की, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि जब आप एकदम से सुनते हो या फिर उसी टॉपिक के रिगार्डिंग अगर हम क्वेश्चन करते हैं तो हमारे ठीक मिल जाते हैं, लेकिन जब सभी मिक्सअप होके आता है ना तो उस टाइम हमारे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उस टाइम हमें यही पता नहीं चलता कि इसमें हमें टेंस की एरर है, इसमें हमें प्रीपोजिशन की एरर है, कौन सी एरर हमें चूज करनी है। लेकिन अगर हम अलग अलग टॉपिक, जैसे हमने टेंस के रिगार्डिंग अगर टेंस स्टडी किया और उसके रिगार्डिंग एमसीक्यू लेने लगे तो हमें पता है हमारा कि हम टेंस पढ़ रहे हैं तो टेंस की ही एरर इसमें मिलेगी, ठीक है। लेकिन अगर मिक्सअप होके आता है तब हमें समझ में नहीं आता कि इसमें एरर आखिर है क्या। तो इसीलिए सबसे बेस्ट है कि आप सबसे पहले बिल्कुल बेसिक्स करो, ये नहीं है कोई ये कहता ना कि दस घंटे की क्लास लो और एग्ज़ाम क्रैक करो, ऐसा बिल्कुल भी कोई भी शॉर्टकट नहीं है भाई स्टडी का। बिल्कुल हाँ हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि आपका एग्ज़ाम ज़रूर क्रैक होगा अगर आप बेसिक से एडवांस तक जाओगे। एकदम से अगर आप रूल रेगुलेशन पढ़ने लग जाओगे कि भाई एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। अब कई सारे बच्चों के मैसेज आते हैं कि मैम आप अपने नोट्स सेंड कर दो। देखो नोट्स तो ऐसी कोई इसमें सीक्रेट नहीं है, वो सारी की सारी बातें आपकी जो भी आप बुक खरीदोगे उन सभी में वही बातें लिखी हुई हैं। लेकिन नोट्स में क्या है कि भाई जिसमें मुझको दिक्कत आती है सिर्फ और सिर्फ मैं वो नोट्स में कॉपी में अपने लिख लेती हूँ कि भाई एग्ज़ाम के टाइम में अगर जाया जाए तो इन पॉइंट्स को सिर्फ पढ़ लिया जाए ताकि याद आ जाए कि भाई यहाँ पे एरर आपको, आपकी बार बार यहाँ पे एरर हो रही है, आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो आप आगे वो गलती ना करो। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपकी भी वहीं पर गलती हो, क्या पता जो मेरा स्ट्रॉन्ग एरिया है वो आपका वीक एरिया हो, जो मेरा वीक एरिया है वो आपका स्ट्रॉन्ग एरिया हो। तो किसी के भी नोट्स आपके लिए बेनिफिशियल नहीं होंगे, बेनिफिशियल सिर्फ और सिर्फ आपके नोट्स होंगे, ठीक है। और सिलेबस ऑलमोस्ट सभी में सेम होता है। अब जैसे डीएसएसबी के एग्जाम आए हुए हैं, ठीक है, तो वहाँ पर English कंपलसरी तो नहीं है, लेकिन यही है कि अगर आप इनमें अच्छा स्कोर ले लेते हो तो आपके चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि कंपटीशन पॉइंटों पर रहता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर आप ये नहीं है कि सब्जेक्ट आपने कर लिया और जर्नल को छोड़ दिया तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जी नहीं, आपको छोड़ना कुछ भी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ वो चीज़ें छोड़नी है जो बिल्कुल ही आपको ये लगती है कि मार्क्स एक दो का है लेकिन सिलेबस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन ये नहीं कर सकते आप कि जर्नल पेपर आपने बिल्कुल ही छोड़ दिया, सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट पे फोकस है कि सब्जेक्ट के बेस पर आप सिलेक्शन पा जाओगे, तो ये इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि कंपटीशन लगातार बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको कोशिश करनी है जितना ज़्यादा हो सके आप सबसे पहले बेसिक्स से सीखिए। अगर आपने बिल्कुल भी कहीं से भी बिल्कुल ही आपकी English वीक है तो आप कोई बैच ले लीजिए, ठीक है, वहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। जो स्पेशल English के बैच होते हैं वहाँ से आपको एक आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि मैंने जी ऑफलाइन कोचिंग ली थी जब मैंने बैंकिंग का एग्ज़ाम दिया था, ठीक है, तो वही मेरे नोट्स मेरे लिए हेल्पफुल रहे। वहाँ से सिर्फ और सिर्फ क्या था, एक ज़रिया मिल गया कि भाई इसको स्टडी करते हुए जहाँ जहाँ मुझे प्रॉब्लम आई, मेरा सोशल मीडिया ने बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही। जहाँ जहाँ पे मुझे प्रॉब्लम आई सिर्फ और सिर्फ इसी की हेल्प से, यूट्यूब की हेल्प से मैंने उसका सॉल्यूशन ढूंढा और उसके साथ साथ जो एमसीक्यू प्रैक्टिस है वो मैंने गूगल से की, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ यही था। तो बच्चे पूछ रहे थे तो मैंने रिप्लाई दे दिया। और बहुत सारे जो बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं, अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, देखो अगर नहीं आता तो कैसे बता पाएंगे, लेकिन हमारी कोशिश यही रहती है कि जो मेहनत करने वाले बच्चे हैं उनको हमारा भी दिल करता है कि भाई किसी ना किसी तरह से उनकी हेल्प हो सके। क्यों? क्योंकि हम इस रास्ते से गुजर चुके हैं।
जब हम नीचे से ऊपर तक आए हैं तो हमारी भी बहुतों ने हेल्प की है। ऐसा नहीं है कि हम वैसे ही अकेले ही पहुँच गए, जी नहीं, बहुतों की हेल्प ली है भाई। किसी की English अच्छी है, किसी की हिंदी अच्छी है, किसी की commerce अच्छी है, किसी की अकाउंटेंसी अच्छी है, किसी से बिजनेस सीखी है, ठीक है। तो बगैर हेल्प के पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन कोई किसी एरिया में स्ट्रोंग है तो पूछने में कुछ जाता भी नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ हमें अपना जो टारगेट है उसको अचीव करने के लिए जो भी करना पड़े पूरी कोशिश करो। किसी की हेल्प लेनी पड़े तो उसमें आपको बिल्कुल भी हेजिटेशन नहीं करना करनी है। क्यों? क्योंकि ये आपकी करियर की बात है, ठीक है। और आपने देखा भी होगा जब रिजल्ट आया तो कितनी एक्साइटमेंट होती है, ठीक है। तो उस एक्साइटमेंट को पाने के लिए आपको मेहनत ज़रूर करनी होगी। सो I think आपकी जो क्वेरी थी वो सोल्व हो गई होगी कि English के लिए मैम क्या करें क्या करें, ठीक है। तो जितना भी मुझसे हो पाएगा भैया आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। और जो भी आपके मन में डाउट है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि यही आपके जो अच्छे अच्छे कमेंट हैं वह हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करते हैं। और अगर आपके कोई भी सजेशन है वीडियोस को इम्प्रूव करने के लिए तो प्लीज़ सजेशन भी ज़रूर दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियो डालें उस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखें। Thank you so much.